नमश्कार दोस्तों भारत को मंदिरों का देश कहा जाए तो गलत नहीं होगा यहाँ पर अनकिनत मंदिर विराजते हैं जिनके गिंति करना पॉसिबल ही नहीं है यहाँ के मंदिर नकेवल अदपुत भव्यता और सुन्दर तालिये हुए हैं बलकि अपनी अनुखी मान्यताओं के लिए भी बेहत फेमस हैं ऐसा ही एक मंदिर है आंत्रप्रदेस के अनन्तपुर जिले में जिस मंदिर का नाम है लेपाख्शी मंदिर यह मंदिर सोल्वी सताप्ति में बनाया गया था इस मंदिर की खुपजूर्थी देखते ही बनती है यह मंदिर शोली सताब्ती की अनुपम कलाकृतियों का एक संग्रै है इस मंदिर में 70 इस्तंब हैं इन खंबो यानी स्तंबों को आकास इस्तंब के नाम से जाना चाता है इस मंदिर की छट पर म्यूरल पेंटिंग्स बनी हुई है जो की वेद और पुराणों की कहानी कहती है ये पेंटिंग्स बेहत ही खुबसूरत है सबसे अनोखा इस मंदिर को बनाने में योगदान जाता है इसके एक विसेशिस संब का जो की हवा में यानि की चबीन से आधा इंच उपर हवा में सीलिंग के सारे लटका हुआ है इस आका सिस्तम्ब को हैंगिंग पिलर कहा जाता है इसलिए लेपाक्षी मंदिर को हैंगिंग पिलर टेंपल के नाम से भी जाना जाता है मानेता है की इस हैंगिंग पिलर के नीचे से यदि कपड़ा या ऐसी कुछ श्वस्तू निकाली जाए तो या उस मनुष्य के लिए बेहद सुभ होती है एवं परिवार में सुक सम्रिध्धी लाती है दोस्तों हवा में लटके हुए स्तंब के साथ तो या मंदिर अनोखा तो है ही लेकिन या बेचोड कलाकृती का नमूना है वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद कृप्या मेरे चैनल सब्सक्राइब करें बाबाई